हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपके अपने ही चैनल SMII पे। और इस चैनल में हम आपके लिए लेटेस्ट investment ideas लेके आते हैं और आपको नए नए स्टॉक्स में निवेश की राय भी देते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक फाइनेंस सेक्टर की कंपनी की और इस स्टॉक में कल बहुत ही बड़ी ब्रेकआउट देखने को मिली है, 4.85% की तेजी देखने को मिली है। और ये जो स्टॉक है 261.35 रुपीज़ पे क्लोज हुआ है। पहले इसमें बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिला था, फिर कुछ कंसोलिडेशन भी हुई थी, लेकिन ओवरऑल ट्रेंड इसका कल के दिन बहुत ही पॉजिटिव रहा है। तो कल के दिन stock market में वॉलेटिलिटी थी, लेकिन कुछ कंपनीज में बहुत ही बड़ी ब्रेकआउट देखने को मिली है, जैसे कि इस स्टॉक में भी आपको देखने को मिल गई है। तो इस स्टॉक का हम डिटेल एनालिसिस आपके सामने प्रेजेंट करेंगे, इसका नाम भी बताएंगे और इसके फाइनेंशियल ग्रोथ भी बताएंगे। तो एंड तक आप हमारे वीडियो के साथ बने रहिएगा। पर सबसे पहले यदि आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किए हो तो पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन भी जरूर प्रेस करें। इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है वो मिलता रहेगा। आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बटन भी जरूर प्रेस कर दें और इस वीडियो को आप अपने फैमिली मेम्बर्स एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। सो आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले इसके स्टॉक का एनालिसिस कर लेते हैं। तो कल के दिन ये जो स्टॉक है 251 पे खुला था, हाई इसका 271 का है, लो इसने 249 का लगाया था। और यदि इसका मार्केट कैप देखें तो वो 20.02 थाउजेंड करोड़ का है। तो ये जो कंपनी है एक मिड कैप टाइप कंपनी जो है वो निकल कर आ रही है। आइए इसके स्टॉक का डिटेल एनालिसिस कर लेते हैं। तो यदि इस स्टॉक की लास्ट 5 डे की परफॉर्मेंस देखें तो यहाँ पे 18.93% की बढ़िया तेजी देखने को मिलेगी। और आप देख सकते हो 5 दिन पहले इसके स्टॉक की प्राइस 219 थी, आज ये जो स्टॉक है 261 के लेवल को क्रॉस कर चुका है। बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव मोमेंटम इस स्टॉक में देखा जा रहा है। और यदि इस स्टॉक का लास्ट 1 मंथ का पैटर्न देखें तो यहाँ पे भी आपको 20.30% की बढ़िया रैली देखने को मिलेगी। पहले इस स्टॉक में कुछ कंसोलिडेशन भी आपको देखने को मिली थी, लेकिन आजकल फिर इस स्टॉक में बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिल गया है from the lower support level. यदि इस स्टॉक का 6 मंथ का पैटर्न देखें तो यहाँ पे 64.11% के बढ़िया रिटर्न्स देखने को मिल जाएंगे। तो ये जो स्टॉक है कुछ छोटी छोटी कंसोलिडेशन के बाद कंटिन्यूसली पॉजिटिव ट्रेंड शो करता जा रहा है, पॉजिटिव रैली शो करता जा रहा है, पॉजिटिव मोमेंटम शो करता जा रहा है। और यदि 1 ईयर का पैटर्न देखें तो यहाँ पे आप देख के हैरान हो जाओगे कि इस स्टॉक में 500% से भी ज़्यादा रिटर्न्स मिले हैं, 504.98% के रिटर्न्स आपको देखने को मिले हैं। इसका चार्ट देखें तो बहुत ही बुलिश, बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड शो कर रहा है। छोटी छोटी करेक्शंस के बाद ये जो स्टॉक है कंटिन्यूसली रैली शो करता जा रहा है और एक साल में इसने अपने इन्वेस्टर्स का जो पैसा है वो 6 टाइम से भी ज़्यादा कर दिया है। एक साल पहले यदि आपने इस स्टॉक में 1 लाख रुपीस investment कर दी होती तो आज इसकी जो वैल्यू है वो 6 लाख से भी ज़्यादा हो जाए हो गई होती, नियरली 6.04 लाख होती। तो आप देख सकते हो ये जो स्टॉक है बहुत ही कंसिस्टेंट परफॉर्मर है। जैसे जैसे टाइम पीरियड बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे आपके रिटर्न्स भी बढ़ते जा रहे हैं अप टू 1 ईयर। लेकिन 5 ईयर का डाटा देखें तो यहाँ पे 178% के रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। और इसके चार्ट में आपको वॉलेटिलिटी भी देखने को मिलेगी। पहले अप ट्रेंड भी आया था, फिर इसमें कंसोलिडेशन भी हुई थी बड़ी सी। फिर आप देख सकते हो 2020 के बाद इस स्टॉक में बहुत ही बड़ी ब्रेकआउट, बहुत ही बड़ी रैली देखने को मिल गई है।
आइए अब हम इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देख लेते हैं। तो मैक्सिमम पैटर्न देख के आप हैरान हो जाओगे कि इसमें अपने इन्वेस्टर्स को 4739 परसेंट के मल्टी बैगर रिटर्न्स दे दिए हैं। तो ऐसा ही होता है जो अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स हैं वो अपने इन्वेस्टर्स को लॉन्ग टर्म में बढ़िया रिटर्न्स देते हैं। तो इस स्टॉक में भी ऐसा ही देखने को मिला है। तो आप देख सकते हो यदि इसकी प्राइस चेक करें तो 2004 30 अप्रैल को इसकी जो प्राइस थी वो 5.40 रुपीज़ थी। तो ये जो स्टॉक था एक पेनी स्टॉक था। आज ये जो स्टॉक है आप देख सकते हो 261 के लेवल को क्रॉस कर चुका है। तो उस टाइम यदि आपने इस स्टॉक में एक लाख रुपीस इन्वेस्टमेंट कर दी होती और उसको होल्ड किया होता अभी तक, तो उसकी जो करंट वैल्यू है वो नियरली 48 लाख के अराउंड हो गई होती। तो ऐसा ही होता है, यदि आप अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते रहोगे तो आपका बाय डिफ़ॉल्ट पैसा बनता जाएगा। लेकिन ऐसे नहीं है कि इसमें लीनियरली रिटर्न्स बनेंगे, इसमें भी आपको अप ट्रेंड भी देखने को मिलेंगे, करेक्शन भी देखने को मिलेगी, अप्स एंड डाउन देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको बड़ी सी एक करेक्शन भी देखने को मिली है due to the Covid pandemic 2020 में। उसके बाद फिर इसने रिकवरी शो कर ली है और अपना जो लीनियर पैटर्न है वो इसने रिज्यूम कर लिया है। तो जो भी पिछला इसका लीनियर पैटर्न बन रहा था वो अब आगे कंटिन्यू होता अब दिख रहा है क्योंकि इसने रिकवरी शो कर ली है। तो आइए इस स्टॉक का नाम जान लेते हैं। इस स्टॉक का नाम आपकी स्क्रीन के सामने आ चुका है। This is the Poonawalla Fincorp Limited. तो ये जो कंपनी है पूनावाला ग्रुप को बिलोंग करती है और फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है। यदि इस कंपनी की लेटेस्ट न्यूज़ हम चेक करें तो इस स्टॉक में बहुत ही बड़ी जो है वो रैली देखने को मिल गई है। ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। और इस स्टॉक में आपको लास्ट वन मंथ में आप देख सकते हो 87 परसेंट से भी ज़्यादा जो है बहुत ही बढ़िया रैली देखने को मिली है। बहुत ही बड़ी ब्रेकआउट इस स्टॉक में आपको देखने को मिली है। आइए अब इसके फाइनेंशियल डिटेल जरूर चेक कर लेते हैं, इसके बिजनेस भी समझ लेते हैं। तो POONAWALLA Corp Limited, POONAWALLA Fincorp Limited is a Pune based non banking finance company. तो ये जो कंपनी है एक एनबीएफसी कंपनी है, registered with the Reserve Bank of India as an asset finance company with registered office in the Kolkata. The company operates more than 295 branches in 22 states and union territory and has a strong presence in the rural and semi-rural India. तो इस कंपनी की जो वर्किंग है बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बिजनेस बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बिजनेस मॉडल बहुत ही अच्छा है और इसका नेटवर्क बहुत ही अच्छा है। इसकी 295 ब्रांचेज है टोटल और इसकी जो प्रेजेंस है वो 22 स्टेट्स में है और एक यूनियन टेरिटरी में भी इस कंपनी का अच्छा बिजनेस है और इस कंपनी का जो बिजनेस है रूरल सेक्टर में भी अच्छा है और सेमी रूरल सेक्टर में भी ये जो कंपनी है अच्छी प्रेजेंस शो कर रही है। तो ये जो कंपनी 1988 में शुरू हुई थी, आप देख सकते हो नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ इसके देखें तो वो fifty five thousand five hundred five हैं as per 2021 data. Headquarter इसके इंडिया इंडिया में है, पुणे। एंड रेवेन्यू जो इसका लेटेस्ट निकल कर आ रहा है 2020 का 30.03 करोड़ है। तो अब हम इसके कुछ लेटेस्ट क्वार्टर चेक कर लेते हैं कि फाइनेंशियल ग्रोथ का पैटर्न चेक कर लेते हैं। तो दिसंबर 21 में मिक्स पैटर्न देखने को मिला था, रेवेन्यू में स्लाइट इंक्रीज था, लेकिन net income, EPS, net profit margin और ऑपरेटिंग इनकम में आपको नेगेटिव ट्रेंड देखने को मिला था on a year on year basis in the December 2020।
यदि इसके नेक्स्ट क्वार्टर के नंबर देखें मार्च 2021 के, तो यहाँ पे भी बहुत ही बड़ा इसमें डाउनफॉल देखने को मिला था इस कंपनी के परफॉर्मेंस में। रेवेन्यू में स्लाइट इंक्रीज है 15.2 परसेंट का, लेकिन income, EPS, net profit margin, operating income बहुत ही बड़ी बड़ी जो है डाउनफॉल देखने को मिला था। जैसे आपको पता है कोविड पेंडेमिक भी आ गया था मार्च 21 में, तो उसके कारण भी इसका बिजनेस डाउन हुआ था। तो यदि इस कंपनी का जून 21 का नंबर्स देखें तो यहाँ पे जरूर आपको थोड़ा पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिलेगा। इस कंपनी का जो रेवेन्यू था 283.67 करोड़ था और यहाँ पे 3.33 परसेंट की ग्रोथ है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे in the June 21। Net income देखिए 64.54 करोड़ है, यहाँ पे भी आपको पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिलेगा, 71 परसेंट की ग्रोथ है, लेकिन ईपीएस आपको 20 परसेंट के हिसाब से रिड्यूस होती दिखेगी। नेट प्रॉफिट मार्जिन देखें तो 65 परसेंट की ग्रोथ शो कर रहा है। ऑपरेटिंग इनकम भी इस कंपनी की जो है वो 73 परसेंट के हिसाब से ग्रो होती दिख रही है। तो अब हम इसके लेटेस्ट क्वार्टर के नंबर चेक कर लेते हैं। तो लेटेस्ट क्वार्टर के नंबर्स ओवरऑल पॉजिटिव हैं, लेकिन ईपीएस में स्लाइट रिडक्शन आपको देखने को मिल जाएगी। ओवरऑल इसके नंबर्स जो लेटेस्ट क्वार्टर के बहुत ही पॉजिटिव हैं। रेवेन्यू देखें तो 336.1 करोड़ का है, 5 परसेंट की ग्रोथ शो कर रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। इनकम देखें तो 95.51 करोड़ है, 150 परसेंट की ग्रोथ है। ईपीएस देखें तो 11 परसेंट की रिडक्शन है। नेट प्रॉफिट मार्जिन में 137 परसेंट की ग्रोथ है और ऑपरेटिंग इनकम देखें तो 164 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है। इन ओवरऑल इसके जो लेटेस्ट क्वार्टर के नंबर्स हैं बहुत ही पॉजिटिव हैं, बहुत ही रोबस्ट आप कह सकते हो। तो आइए आगे बढ़ते हैं, कुछ और TECHNICALS इसके स्टडी कर लेते हैं, देख लेते हैं कि इसके मूविंग एवरेज किस तरह के। मूविंग एवरेज तो हम देख ही सकते हैं कि इसकी जो शॉर्ट टर्म की मूविंग एवरेज हैं बहुत ही बुलिश हैं, बहुत ही पॉजिटिव देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि इसने लास्ट वन मंथ में बहुत ही बड़ी ब्रेकआउट शो कर दी है। तो आप देख सकते हो ये जो कंपनी है POONAWALA FINCORP लिमिटेड, ये हमारे देश की फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है और लीजिंग एंड हायर परचेज का काम करती है। तो इसके कुछ फंडामेंटल हम जान लेते हैं और इस कंपनी का जो नेट कैश है that is also continuously increasing. So this company is showing increase in the net cash flow and cash from the operating activity. तो ये इसकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ जो है वो देखने को मिली है। कल के दिन हम देखें इसका एनालिसिस करें तो इस स्टॉक का यदि वॉल्यूम देखें तो 16,100 एंड बहुत ही बड़ा वॉल्यूम देखने को मिला था। एवरेज वॉल्यूम के कंपैरेटिवली कल इस स्टॉक में बहुत ही बड़ा जो वॉल्यूम है वो देखने को मिल गया है। नियरली आप कह सकते हो 57 लाख का वॉल्यूम था एवरेज बेसिस पे, लेकिन यहाँ पे आपको वन करोड़ सिक्सटी वन लाख का वॉल्यूम कल के दिन देखने को मिल गया है। तो मार्केट कैप हमने आपको बता दिया है नियरली ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ का है और इसकी यदि हम प्राइस टू बुक रेशो देखें तो 3.55 की निकल कर आ रही है। इतनी ज़्यादा नहीं है प्राइस टू बुक रेशो भी, वैल्यूएशंस आर क्वाइट अट्रैक्टिव।
टेक्निकल चेक करें, इसके सपोर्ट लेवल रेजिस्टेंस लेवल देखें तो पहला रेजिस्टेंस लेवल 272 का है, दूसरा इसका 282 का है, तीसरा इसका जो रेजिस्टेंस है 294 का है। सपोर्ट देखें तो तीन सपोर्ट निकल कर आ रही हैं 250 का और 239 का 228 का। तो पाइवट इसका 261 के अराउंड बन रहा है। मूविंग एवरेज देखें तो आजकल ये जो स्टॉक है बहुत ही बुलिश ट्रेंड शो कर रहा है, फाइव डे की, टेन डे की, twenty day, fifty, hundred and two hundred days. All the moving averages are looking very very bullish because आजकल इस स्टॉक की जो प्राइस है that is above all the moving average. तो ये बहुत ही पॉजिटिव इंडिकेशन है। तो प्राइस का एनालिसिस हमने आपको बता दिया है, वन वीक से लेकर थ्री ईयर तक का डाटा आपकी स्क्रीन के सामने अवेलेबल है। जैसे जैसे आपका टाइम पीरियड बढ़ता जा रहा है इस स्टॉक में, वैसे वैसे आपके रिटर्न्स भी बढ़ते जा रहे हैं up to one year. Last one year से तो इस स्टॉक में बहुत ही बड़ी ब्रेकआउट देखने को मिली है, बहुत ही बड़ी रैली देखने को मिली है। लॉन्ग टर्म के लिए अब ये जो स्टॉक है अच्छे क्वालिटी के स्टॉक निकल कर आ रहा है। और यदि इसका वॉल्यूम देखें तो आजकल इस स्टॉक में आपको एवरेज से अबव ही वॉल्यूम देखने को मिल जाएगा। कल के दिन में इस स्टॉक में टू करोड़ का वॉल्यूम था, थर्सडे का डाटा देखें टू करोड़ का वॉल्यूम है। एवरेज वॉल्यूम इसका जो है वो वन करोड़ के अराउंड और सिक्सटी लाख का वन मंथ का एवरेज निकल कर आ रहा है। तो एवरेज के कंपैरेटिवली आजकल बहुत ही बड़ा वॉल्यूम इस स्टॉक में देखने को मिल रहा है। और यदि इस कंपनी की हम लेटेस्ट न्यूज चेक करें तो पूनावाला के जो लेटेस्ट नंबर्स आए हैं सितंबर 2021 के, net sales has been reported as 393 crore and it is reduced by twenty nineteen point forty six percent on a year on year basis. तो यहाँ पे लेटेस्ट क्वार्टर के नंबर जो है वो आपको नेगेटिव ट्रेंड भी शो कर रहे हैं in the net sales. Sales में जरूर आपको रिडक्शन जो है वो देखने को मिली है। तो यदि इसका लॉन्ग टर्म का ग्रोथ पैटर्न देखें तो बहुत ही कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है लास्ट फाइव ईयर्स में। सेवनटीन से लेकर ट्वेंटी तक वन तक इसका रेवेन्यू का चेक करें तो बहुत ही कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है। ना ज़्यादा गिरावट है इस कंपनी के रेवेन्यू में, ना ज़्यादा आपको जो है वो तेज़ी देखने को मिलेगी। एक तरह से आप कह सकते हो ये जो कंपनी कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर रही है और इसका जो रेवेन्यू है सेवनटीन में, एटीन में, नाइनटीन में, ट्वेंटी में, ट्वेंटी वन में बहुत ही कंसिस्टेंट है। नियरली ट्वेंटी थ्री हंड्रेड करोड़ के अराउंड ही निकल कर आ रहा है। यदि लॉन्ग टर्म का प्रॉफिट का डाटा देखें तो यहाँ पे जरूर आपको नेगेटिव ट्रेंड देखने को मिलेगा इन द ओवरऑल. तो पहले इसमें इंक्रीजिंग ट्रेंड था अप टू फ्रॉम सेवनटीन टू नाइनटीन, लेकिन उसके बाद इसमें डिक्रीजिंग ट्रेंड भी देखने को मिल गया है। ट्वेंटी वन में इस कंपनी के प्रॉफिट में बहुत ही बड़ी रिडक्शन देखने को मिली है, क्योंकि आपने देखा है कि इस कंपनी के जो लॉकडाउन हुआ था उसके कारण इस कंपनी पे बहुत ही बड़ा इम्पैक्ट भी हुआ था। इस कंपनी के प्रॉफिट आपको रिड्यूस होते दिखेंगे। तो अब हम इसका लेटेस्ट जो क्वार्टर के नंबर्स हैं वो भी हम चेक कर लेते हैं। जैसे हमने आपको पहले बताया उसका ट्रेंड चेक कर लेते हैं। पहले इसमें आपको फ्लैट ट्रेंड देखने को मिल रहा था, स्लाइट रिडक्शन देखने को मिल रही थी सितंबर ट्वेंटी से लेके और मार्च ट्वेंटी वन तक इस कंपनी के रेवेन्यू में पहले रिडक्शन देखने को मिल रही थी, लेकिन अब जो है पॉजिटिव ट्रेंड भी देखने को मिल गया है। शेयरहोल्डिंग देखें तो यहाँ पे भी आपको मिक्स ट्रेंड ही देखने को मिलेगा और इसका शेयरहोल्डिंग थोड़ा डिटेल में हम जो है वो चेक कर लेते हैं कि इस कंपनी में किस तरह की आपको जो है परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है।
क्योंकि SHAREHOLDING से हम पता कर सकते हैं कि प्रमोटर कितना स्टेक इस कंपनी में चेंज कर रहे हैं और जो डी आई आईज हैं वो एफ आई आईज हैं वो इस कंपनी में किस तरह अपना स्टेक चेंज कर रहे हैं। क्योंकि यदि डी आई आईज और एफ आई आईज किसी कंपनी में माल उठाते हैं तो ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन होती है कि उस स्टॉक में आपको तेज़ी देखने को मिल सकती है, ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। तो इसका जो हम डिटेल एनालिसिस करेंगे तो आप देख सकते हो इसमें बहुत ही मिक्स SHAREHOLDING पैटर्न देखने को मिला है। जो प्रमोटर्स हैं उनके पास मैक्सिमम स्टेक है, आप देख सकते हो 72.52% का स्टेक तो प्रमोटर्स के पास ही है। एफ आई एस का स्टेक जो है वो 5.94% का है और डी आई एस का स्टेक देखें तो 6.97% का है। पब्लिक का स्टेक जो है वो 14.56% का। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही मिक्स SHAREHOLDING पैटर्न देखने को मिला है। यदि हम देखें तो यहाँ पे प्रमोटर्स बहुत ही बड़ा माल उठा रहे हैं, आपको दिख रहे हैं। तो सितंबर 20 में प्रमोटर्स के पास 24.4% स्टेक था, सितंबर 21 में बढ़ के 72.52% हो गया है। तो प्रमोटर्स ने इसमें बहुत ही बड़ा माल उठाया है, ये भी एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। तो इसमें यदि इंस्टीट्यूशन की होल्डिंग एनालिसिस देखें तो वो भी आपको बढ़ती दिख रही है। ये देखो यहाँ पे सितंबर 21 में म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग भी इंक्रीज हो रही है, 4.95% हो गई है और एफ आई एस की होल्डिंग भी इसमें इंक्रीज होती दिख रही है, ये भी पॉजिटिव ट्रेंड है। तो जब तीन पॉजिटिव ट्रेंड इसके SHAREHOLDING में देखने को मिल रहे हैं, प्रमोटर्स अपना होल्डिंग इंक्रीज कर रहे हैं, म्यूचुअल फंड्स भी होल्डिंग इंक्रीज कर रहे हैं और एफ आई एस भी इंक्रीज कर रहे हैं। तो इसलिए एंड में हम आपको यही कहते हैं, ये आपको स्टॉक इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत ही अच्छा क्वालिटी का स्टॉक है, इसमें बहुत ही अच्छी रैली देखने को मिल गई है, लेकिन आपको इस स्टॉक में डिप को ही खरीदना होगा। जैसे ही कोई स्टॉक में डिप मिलता है आप इसको बाई करके चल सकते हो, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी इसमें ऐड करते रहें तो लॉन्ग टर्म में ये जो स्टॉक है आपको बहुत ही बढ़िया रिटर्न्स देगा। इसमें TECHNICALS are very very positive, FINANCIALS भी इसके, अ, गुड निकल कर आ रहे हैं और इसका SHAREHOLDING पैटर्न बहुत ही शानदार निकल कर आ रहा है। So thanks again, we will meet you with a new video, new investment idea. अभी तक यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है वो मिलता रहेगा।